झारखंड की इक्यासी सदस्यीय विधानसभा के पहले चरण के लिए आज मतदान कराए गए। पहले चरण में राज्य की 43 सीट पर सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुआ। निर्वाचन आयोग की योजना के मुताबिक आधिकारिक तौर पर शाम पाँच बजे वोटिंग समाप्त हो गई। पाँच बजे तक के जो आंकड़े हैं, उनके मुताबिक करीब पैंसठ फीसदी मतदान हुआ है। हालाँकि कई बूथों पर शाम पाँच बजे के बाद भी मतदाताओं की कतार लगी रही। आयोग के नियम के मुताबिक जिन मतदान केंद्रों पर वोटर शाम पाँच बजे से पहले कतार में लग चुके थे, केवल उन्हीं बूथों पर मतदाताओं को अपने मताधिकार का प्रयोग करने की इजाजत मिलती है। निर्वाचन आयोग के मुताबिक बुधवार को पहले चरण में 43 सीटों में सरायकेला खरसावां जिले में सबसे अधिक वोटिंग हुई है। यहां पाँच बजे तक सतहत्तर दशमलव तीन दो फीसदी मतदान हुआ है। बुधवार को 43 में से 10 विधानसभा सीटों पर 70 फीसदी से अधिक वोटिंग हुई है। दूसरे नंबर पर बहरागोड़ा है, जहां छिहत्तर दशमलव एक पाँच फीसदी मतदान हुआ है। तीसरे नंबर पर लोहरदगा में तिहत्तर दशमलव दो एक फीसदी वोटिंग हुई है। पूर्वी सिंहभूम जिले के पोटका विधानसभा सीट पर बहत्तर दशमलव दो नौ फीसदी, राजधानी रांची की मांडर विधानसभा सीट पर बहत्तर दशमलव एक तीन फीसदी मतदान हुआ है। सरायकेला विधानसभा सीट पर इकहत्तर दशमलव पाँच चार फीसदी, गुमला जिले की सिसई विधानसभा सीट पर इकहत्तर दशमलव दो एक प्रतिशत मतदान हुआ है। लोहरदगा जिले की बिशुनपुर विधानसभा सीट पर सत्तर दशमलव शून्य छह वोटिंग हुई है। पूर्वी सिंहभूम की घाटशिला विधानसभा सीट पर सत्तर दशमलव शून्य पाँच फीसदी मतदान हुआ है। लातेहार में उनहत्तर दशमलव सात फीसदी मतदान हुआ है। झारखंड में 43 विधानसभा सीटों पर मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हो गया। शहर से अधिक ग्रामीण इलाकों में मतदान होने की सूचना प्राप्त हुई है। झारखंड के 15 जिलों की 43 विधानसभा सीटों पर सुबह सात बजे से वोटिंग जारी रही। शाम पाँच बजे तक मतदाताओं ने मतदान किया। 43 विधानसभा क्षेत्र में से 25 सीट पर झारखंड मुक्ति मोर्चा और राष्ट्रीय जनता दल का कब्जा था। आज कोल्हान में भी मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। इस क्षेत्र में पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और सरयू राय का दबदबा कायम रहा है। पिछले चुनाव में इस कोल्हान क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी को एक भी विधायक झारखंड विधानसभा में नहीं पहुंचे थे। झारखंड में 43 विधानसभा सीटों पर शाम पाँच बजे शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न हो गया।
कई मतदान केंद्रों पर शाम 5 बजे के पहले पहुंचने वाले मतदाताओं को वोट करने की अनुमति दी गई। इस बार भी शहरी क्षेत्रों की जगह ग्रामीण क्षेत्र में मतदान का प्रतिशत अधिक रहा। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी रांची में अपने वोट का इस्तेमाल किया। रांची के जेवीएम शामली में अपने वोट डालने पहुंचे महेंद्र सिंह धोनी को देखने के लिए सैकड़ों की संख्या में फैंस पहले से ही मौजूद थे, जिसकी वजह से हंगामे जैसी स्थिति हो गई। धोनी के पहुंचते ही उनके फैंस चिल्लाने लगे। माही के साथ उनकी पत्नी साक्षी धोनी ने भी वोट डाला। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।